Hello Yoonmin babies, welcome to my channel. Guys आज मैं आप लोगों के साथ Yoonmin fan fiction when his parents forcefully send him to his enemy के पार्ट फोर एक्सप्लेन करने वाली हूँ। So let's get started. Yoongi शादी करके जिमिन को अपने साथ न्यूयॉर्क लेकर आ जाता है ताकि जिमिन ते से दोबारा कभी भी मिल ना सके। जिमिन वेडिंग कंप्लीट होते ही सेंसलेस हो गया था। योंगी उसे बेडरूम में सोता हुआ छोड़कर कमरे से बाहर आकर सर्वेंट लेडी को बुलाकर कहता है, जल्दी से अपने लिटिल मास्टर के लिए ब्रेकफास्ट प्रिपेयर करो, उसे किसी भी वक्त होश आ जाएगा, मैं खुद उसे अपने हाथों से खाना खिलाऊंगा। मेड सर झुकाकर यस कहकर तुरंत जिमिन और योंगी के लिए ब्रेकफास्ट तैयार करने के लिए किचन के अंदर आ जाता है। योंगी कमरे के अंदर आकर जिमिन को सोते हुए देखकर उसके करीब झुककर उसके फोरहेड पर प्यार से किस करता है। योंगी एक सेकंड के लिए भी जिमिन को अकेला नहीं छोड़ रहा था, जबकि जिमिन बेहोश है, तब भी उसे जिमिन को खोने का डर लग रहा था। योंगी कॉफ़ी टेबल से फ़ोन हाथ में लेकर बेलकोनी में आकर किसी को कॉल करके कोल्ड टोन में पूछता है, अब वो कैसा है? फ़ोन की दूसरी तरफ से वो पर्सन कहता है, वो अभी भी कोमा में ही है। योंगी कहता है, डॉक्टर घुमा फिरा कर बात करना बंद करके बंद करके मुझे कुछ ऐसा बताओ जिसके बारे में मैं नहीं जानता। क्या उसका ठीक होने का कोई चांस है? अगर है तो कितना टाइम लग सकता है इसमें? डॉक्टर कहता है, पेशेंट कोमा में ज़रूर है, पर उसके ब्रेन और बॉडी उस दिन के इंसिडेंट्स के बाद से अब बेहतर रिस्पॉन्स कर रहा है। मुझे उम्मीद है वो जल्दी सिचुएशन से फाइट करके बाहर आ जाएगा। ये सुनकर योंगी गुस्से में कॉल काट देता है। कॉल काट कर योंगी शाउट करके कहता है, ये लड़का मेरा पीछा क्यों नहीं छोड़ता? तभी जिमिन अपने सेंस में वापस आने लगता है। होश में आते ही जिमिन योंगी के वॉइस सुनकर डर जाता है। जिमिन तुरंत आंखें खोलकर खुद को किसी अननोन प्लेस पर देखकर हैरान हो जाता है। ये बेडरूम पहले से भी ज़्यादा बिग और लेविश है। कमरे में हर एक चीज़ बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है, लेकिन इस कमरे की हर एक चीज़ डार्क है जो जिमिन को नेगेटिव वाइब दे रहा था। जिमिन बेड से उठने की कोशिश करता है, लेकिन वो हिल भी नहीं पा रहा था। जिमिन को उसके शरीर में तेज़ दर्द का एहसास होता है। जिमिन स्लोली उठकर बैठ जाता है। पेन के वजह से जिमिन के आंखों से आंसू गिर रहा था। जिमिन मन ही मन सोचने लगता है, अभी डेविल किसके साथ बात कर रहा था, वो किसको मारने के बारे में बोल रहा था और वो मुझे अभी कहाँ लेकर आया है। उसने तेई के साथ कुछ भी गलत तो नहीं किया ना?
जिमिन अपने लवर को याद करके पागलों की तरह रो रहा था। उसका अब खुद पर ही कोई कंट्रोल नहीं था। रोने के कारण शरीर के साथ साथ अब सर भी भयानक रूप से दर्द करने लगता है। जिमिन रोते हुए आंख उठाकर जब सामने की तरफ देखता है, उसके सामने योंगी फेस पर डार्क एक्सप्रेशन लेकर खड़ा था। योंगी के डार्क एक्सप्रेशन से डरकर जिमिन खुद को पीछे करने लगता है। जिमिन के बैक बेड के हेडबोर्ड के साथ जाकर हिट होता है। तभी जिमिन मन में सोचता है, मैं क्यों इस डेविल से डर रहा हूँ? मेरे साथ जो होना था वो तो हो गया है, उसका जो करना था उसने कर लिया है मेरे साथ। जिमिन बेड से उतर कर योंगी के सामने आकर खड़ा होकर उसके आंखों में आंखें डालकर उसे घूरते हुए कहता है, तुम मुझे कहाँ लेकर आए हो और तुमने ते के साथ क्या किया है? टेल मी, अब मैं भी देखना चाहता हूँ कि तुम और कितना नीचे गिर सकते हो। फर्स्ट डे हम दोनों के बीच जो कुछ भी हुआ ये बस एक गलती था और तुम ये अच्छे से जानते हो। तुमने क्या कहा था उस दिन? तुम मुझे हमेशा से पसंद करते थे, तो मेरे लिए ये है तुम्हारा प्यार। तुम्हारे अंदर शर्म नाम की कोई चीज़ भी नहीं है। तुम जानते हो मैं सिर्फ तेई से प्यार। जिमिन के इतना कहते ही योंगी जिमिन को तुरंत विंडो पर पुश कर उसे विंडो के साथ पिन कर एक हाथ से जिमिन के दोनों हाथ होल्ड कर उसके सर के ऊपर ले जाकर उसे पिन कर देता है। योंगी के आंखों में गुस्सा देखकर भी अब जिमिन को उससे कोई डर नहीं लग रहा था। जिमिन फिर से कहता है, क्या हुआ है? सच बर्दाश्त नहीं हुआ तुमसे? हाँ, मैं तेई से प्यार करता हूँ और सिर्फ उसी का होकर रहूँगा। ज़बरदस्ती करके तुम सिर्फ मेरे शरीर को हासिल कर सकते हो। Yoongi, I request you, please मुझे तेई के पास जाने दो। अच्छा ठीक है, मैं उससे नहीं मिलूँगा, बस उसे एक बार देखना चाहता हूँ कि वो ठीक है या नहीं। मैं तुमसे हाथ जोड़ता हूँ, प्लीज़ योंगी, योंगी प्लीज़ मुझे जाने दो। योंगी कहता है, I am your husband. तुम अपने हस्बैंड के सामने खड़े होकर किसी और आदमी से प्यार करने की बात कर रहे हो। किसी और से मिलने के लिए तुम मेरे सामने हाथ जोड़ रहे हो। क्या मैं पागल दिखाई देता हूँ? तुम्हें इतने दूर में इसलिए लेकर आया हूँ ताकि तुम्हें उसके पास वापस जाने दूँ। तुम बहुत ज़्यादा डेस्परेट हो ना किसी और के साथ चिपकने के लिए। बेबी बॉय, अब मैं तुम्हें इतना हार्डली पनिश करूँगा कि तुम कभी अपने जबान से दोबारा उसका नाम लेने से पहले सौ बार इस पनिशमेंट के बारे में सोचोगे। ये कहकर योंगी उसे हार्शली बेड पर थ्रो करता है। दर्द से जिमिन के मुंह से चीख निकल जाती है। जिमिन पीछे जाते हुए कहता है, मेरे पास मत आओ। योंगी कहता है, today I will kill you, today I will break your every single bone.
पहले मैं तुझे मारूंगा, उसके बाद मैं उसे हमेशा के लिए ख़त्म कर दूंगा। ये कहकर योंगी जिमिन के साथ ज़बरदस्ती करने लगता है। योंगी जिमिन के शरीर से क्लोथ के एवरी सिंगल पीस निकलकर फ्लोर पर फेंकने लगता है। जिमिन गुस्से में योंगी के फेस पर स्लैप कर देता है। You psycho, leave me. खबरदार अगर तुमने उसे हाथ भी लगाया तो। ये सुनकर योंगी साइको की तरह हंसने लगता है। जिमिन उसे हंसते हुए देखकर डर जाता है। तुमने उसके साथ कुछ किया तो नहीं ना? टेल मी, उसे कुछ हुआ तो नहीं ना? योंगी कहता है, नहीं, वो अभी तक ठीक है। ये सुनकर जिमिन राहत का सांस लेता है। तभी योंगी कहता है, लेकिन वो कब तक ठीक रहेगा ये तुम्हारे परफॉर्मेंस पर डिपेंड करता है baby boy. You don't know baby boy, मैं तुम्हारे लिए हर वो चीज़ करूँगा जो तुम्हें मेरे साथ बांध कर रखने में मदद करे। टेल मी, मैं ऐसा क्या करूँ जिसे तुम मुझसे प्यार करने लगो? उसमें ऐसा क्या है जो मुझ में नहीं है? मैंने तुम्हें पाने के लिए क्या नहीं किया है? तुम्हारे ग्रीडी पेरेंट्स को वो सब कुछ दिया जो वो लोग डिज़र्व भी नहीं करते थे। तुम्हें मैंने खरीद लिया है। जिमिन खुद को छुड़ाने के लिए स्ट्रगल करने लगता है। जिमिन योंगी के चेस्ट पर हाथ रखकर उसे पीछे की ओर पुश करता है। जिमिन क्रैकिंग टोन में कहता है, ले, let me go please. Yoongi गले से अपना टाई उतार कर इसे जिमिन के दोनों हाथ बेड के साथ टाई कर देता है और खुद जिमिन के ऊपर आ जाता है। योंगी जिमिन को ना ही आज और ना ही कभी और खुद से दूर जाने देगा। योंगी जैसे ही अपना राइट हैंड से जिमिन का चेहरा टच करता है, जिमिन टाइटली आंखें बंद कर डिस्गस्टिंग सा चेहरा बना लेता है। योंगी लीन होकर जिमिन के यार के पास आकर धीरे से कहता है, Jim, you really don't understand my sweet language, right? Okay, तो फिर मैं फोर्सफुली तुमसे अपना प्यार हासिल करूंगा। तुम्हें मेरी प्यार की भाषा समझ में नहीं आता है तो ज़बरदस्ती से ही अब तुम्हें मैं समझाऊंगा कि मैं तुम्हें कितना प्यार करता हूँ और आपसे ये एवरी डे एवरी नाइट तुम्हारे साथ होगा। योंगी फोर्सफुली जिमिन के लिप्स के साथ अपने लिप्स को जोड़ लेता है। शौक के वजह से जिमिन के आंखें वाइडन हो जाती हैं। उसे नहीं पता अभी उसके साथ योंगी क्या करने वाला है। पहले से ही जिमिन बहुत ज़्यादा दर्द में है, तो वो खुद के लिए योंगी के साथ फाइट भी नहीं कर पा रहा था। योंगी पागलों की तरह जिमिन के लिप्स पर बाइट कर वह ब्रूजेस क्रिएट कर रहा था। जिमिन दर्द से आंखें बंद कर मुंह से आवाज़ें कर रहा था। योंगी जिमिन के साथ ज़बरदस्ती कर खुद को सेटिस्फाइड करने के बाद उसे बेड से उतार कर अपने गोद में लेकर बेडरूम से निकाल कर जिमिन को लेकर पूल साइड में आ जाता है। योंगी जिमिन को पूल साइड लेकर आने से पहले सबको तुरंत मेंशन खाली करने के लिए कह दिया था।
जिमिन हाफ सेंस में और हाफ ओपन आइज के साथ सामने की तरफ देखता है। उसे इस वक्त सब कुछ ब्लरी दिखाई दे रहा था। योंगी पुल के पास आकर जिमिन को पानी में फेंक देता है। जिमिन जिसे स्विम करना बिल्कुल भी नहीं आता और अब वो इस कंडीशन में खुद को वाटर से निकालने के लिए स्ट्रगल भी नहीं कर पा रहा था। जिमिन के बॉडी अब धीरे धीरे पानी के अंदर डूबे जा रहा था। योंगी जाने से पहले रुक कर कहता है, खुद को अच्छे से क्लीन करो और हाँ, ये मेक श्योर करना तुम्हारी बॉडी के डर्टीनेस के साथ साथ तुम्हारे दिमाग की सारी डर्टीनेस भी गायब हो जाए। दोबारा तुम्हारे मुंह से उसका नाम सुना तो यही होगा तुम्हारे साथ। ये कहकर योंगी जाने ही वाला था, तभी उसे कुछ अजीब सा महसूस होता है। योंगी रुककर मन ही मन सोचता है, उसने मुझे फिर से इग्नोर कर दिया, कोई आवाज़ क्यों नहीं हो रहा है। योंगी तुरंत पीछे टर्न करता है, तभी वो जिमिन को पूल में डूबते हुए देखकर पैनिक हो जाता है। योंगी तुरंत पूल में जंप कर देता है। योंगी जिमिन को वाटर से बाहर निकलकर बेडरूम के अंदर लेकर आता है और उसे बेड पर लेटाकर ब्लैंकेट से अच्छे से कवर कर तुरंत डॉक्टर को कॉल करता है। डॉक्टर जिमिन को चेक करने के बाद कुछ मेडिसिन लिख कर देता है। डॉक्टर योंगी से बहुत कुछ कहना चाहता था, पर उसके डर से डॉक्टर बिना कुछ कहे कमरे से बाहर चला जाता है। तभी डोर पर नॉक होता है। योंगी डोर ओपन कर बाहर मेड को खाने के ट्रे के साथ खड़ा देखकर कहता है, इसे टेबल पर रख दो और तुम चले जाओ। मेड टेबल पर फूट रखकर सर नीचे झुकाकर कहती है, यंग मास्टर, थोड़ी देर पहले आपके घर से कॉल आया था, आपके पेरेंट्स यह किसी भी वक्त आने वाला है। योंगी कहता है, ठीक है, तुम जाओ यहाँ से। योंगी गुस्से से टेबल पर पंच करके कहता है, इन लोगों को भी आज ही यहाँ आना था। योंगी तुरंत जिमिन को अच्छे से ड्रेस्ड अप करता है। उसके बाद खुद फ्रेश होने के लिए जाता है। फ्रेश होकर योंगी कमरे में आकर देखता है जिमिन को, जो अब स्लोली मूव कर रहा था। योंगी बेड के पास आकर जिमिन के करीब झुककर उसके फोरहेड पर हाथ फिराते हुए कहता है, वेक अप जिम, तुमने लंबे समय से कुछ भी नहीं खाया, उठकर खाना खा लो। जिमिन अपने ऊपर से योंगी का हाथ हटा देता है और अपनी फेस दूसरी ओर घुमाकर कहता है, मन नहीं है मेरा, तो ज़बरदस्ती मत करो। योंगी जिमिन का हाथ पकड़कर उसे अपने लैप पर खींच लेता है। जिमिन उसे धक्का देने की कोशिश करता है। योंगी ज़बरदस्ती उसे फीड कराने लगता है। खाना खिलाने के बाद योंगी सॉफ्ट टोन में जिमिन से कहता है, अब मेरी बात ध्यान से सुनो, कुछ ही देर में मॉम डैड यहाँ आ जाएगा, तुम उनके सामने ज़्यादा बात नहीं करोगे। अगर उन्होंने तुमसे पूछा कि हम दोनों कैसे मिले तो तुम यही कहोगे कि हम किसी बिजनेस पार्टी में मिले थे और तब से हम एक दूसरे को पसंद करने लगे हैं, लेकिन तुम्हारे पेरेंट्स इस रिश्ते के खिलाफ थे, इसलिए तुम भागकर मेरे पास आ गए हो और मैंने तुमसे शादी कर लिया और हम यहाँ आ गए। जिमिन साइलेंटली सब कुछ सुनने के बाद मन ही मन सोचता है, यही मौका है, मैं उनसे मदद मांग सकता हूँ और इस डेविल के हाथ से खुद को फ्री कर सकता हूँ। जिमिन होल डे बेड पर लाइफलेस होकर लेटा रहा। शाम के सात बजते ही बेडरूम की डोर ओपन होता है। डोर ओपनिंग की साउंड सुनकर जिमिन दरवाजे के ओर देखता है तो डोर पर योंगी खड़ा था। योंगी जिमिन के तरफ देखकर स्माइल करता है और अंदर आकर जिमिन को बेड से उठाकर अपने आर्म्स में कैरी कर लेता है और फिर कमरे से बाहर जाने लगता है। जिमिन कहता है, तुम मुझे कहाँ लेकर जा रहे हो? योंगी कहता है, मेरे मॉम डैड से मिलवाने, लेट्स मीट. और हाँ, कोई भी चालाकी करने की कोशिश भी मत करना। ओके गाइस, तो इस पार्ट को मैं यही एंड करती हूँ। Thanks for watching, good night, bye.